याद कीजिए, राहुल गांधी जी ने आगाह किया था कि प्रधानमंत्री जी आप कोरोना वायरस को कंटेन करने की अपेक्षा सिर्फ इकोनॉमी को कंटेन कर रहे हैं, और आज वो बात सही साबित हो रही है। भारत की अर्थव्यवस्था गर्त में गिरकर माइनस ट्वेंटी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट हो गई और कोरोना वायरस के केसेस एक लाख पचास हजार से प्रतिदिन ऊपर आने लगे हैं। प्रधानमंत्री जी ने कहा कि हम हिंदुस्तान में टीके का महोत्सव मनाएंगे। प्रधानमंत्री जी, जब घर घर में मातम पसरा हो तो कोई टीका महोत्सव कैसे मना सकता है? और क्या पर्याप्त मात्रा में आपने टीके की व्यवस्था की है? देश को जानना चाहिए, 16 जनवरी 2021 से हिंदुस्तान में वैक्सीनेशन का कार्यक्रम प्रारंभ किया गया और 21 जनवरी से ही हमने विदेशों में भी टीके भेजना प्रारंभ कर दिए। हिंदुस्तान में मात्र एक करोड़ उनतीस लाख लोगों को दो डोज इन वैक्सीन्स के दिए गए हैं। 10 करोड़ 45 लाख टीके कुल लगाए गए हैं और विदेशों में हमने 6 करोड़ 45 लाख टीके भेज दिए हैं। 6 अप्रैल तक हमने वो टीके भेजे हैं। बांग्लादेश, अफगानिस्तान, यूएई, पिचासी देशों को हमने ये टीके विदेशों में भेजे हैं। देश ये जानना चाहता है प्रधानमंत्री जी कि जब प्रतिपक्षी सरकारें आपसे निरंतर आग्रह कर रही है कि वैक्सीन की कमी है, पर्याप्त मात्रा में उनको उपलब्ध नहीं कराई गई, तब आपके स्वास्थ्य मंत्री उन सरकारों की मदद करने की अपेक्षा उन पर ही टीका टिप्पणी करते हैं। प्रतिपक्षी सरकारों पर टीका टिप्पणी बंद कीजिए और टीके का प्रबंध कीजिए। प्रधानमंत्री जी, आप देश को महामारी की आग में झोंक कर कुएं खोदने की प्रेरणा का प्रवचन कैसे दे सकते हैं? देश के लोगों को यह सच्चाई भी जाननी चाहिए कि भारत ने दो वैक्सीन्स को अनुमति दी है, एक सीरम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया की कोविशील्ड और एक कोवैक्सीन। कोविशील्ड की क्षमता 60 मिलियन वैक्सीन्स पर मंथ बनाने की है और कोवैक्सीन की मात्र 10 मिलियन पर मंथ की। कोविशील्ड ने 2 माह पहले भारत की सरकार को यह लिखा था कि हमें अमेरिका ने चूंकि डिफेंस प्रोडक्शन एक्ट लागू कर दिया है और वो वैक्सीन बनाने के ज़रूरी संसाधन जो हमको चाहिए वो उपलब्ध नहीं करा पा रहा है, इसलिए हमारा जो वैक्सीन बनाने का कार्यक्रम है वो बाधित होगा। मगर भारत की भारतीय जनता पार्टी की सरकार ने उसका संज्ञान नहीं लिया और वो विदेश भेजते रहे। देश को यह भी सच जानना चाहिए कि जनवरी और फरवरी के माह में स्पुतनिक और फाइजर ने भी अप्लाई किया था, मगर भारत की सरकार ने उनको इमरजेंसी यूज की परमिशन नहीं दी। भारत की सरकार ने दूरदर्शी रवैया नहीं अपनाया और सिर्फ दूरदर्शन पर प्रवचन देकर अपना काम चलाती रही।